राधे राधे दोस्तों, पितरों की आत्मा की शांति के लिए पितृपक्ष का विशेष महत्व है। पितृपक्ष में हम अपने पितरों की शांति के लिए श्राद्ध करते हैं। तो चलिए जानते हैं कि इस साल 2024 में श्राद्ध कब से शुरू है और कब तक है और किस तिथि में किन पितरों का हमें श्राद्ध करना चाहिए। तो ये सारी जानकारी आज हम इस वीडियो में जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। हमारे पूर्वजों को श्रद्धांजलि देने के लिए अश्विनी माह में पितृपक्ष के 16 दिन बहुत ही महत्वपूर्ण माने जाते हैं। पितृपक्ष में श्राद्ध करने से पितरों के प्रति जो हमारा ऋण है वो उतरता है और उनकी आत्मा को मोक्ष प्राप्त होती है। इसलिए पितृपक्ष में हमें अपने पितरों का श्राद्ध जरूर करना चाहिए। अपने पूर्वजों के आत्मा की शांति के लिए हम पिंडदान, तर्पण और ब्राह्मण भोज आदि करते हैं। हमें इस बात का विशेष ध्यान देना चाहिए कि हमें अपने पूर्वजों का श्राद्ध है वो उनके मृत्यु तिथि पर ही करना चाहिए। अगर हमें उनकी मृत्यु तिथि का पता नहीं है, ऐसे में हम सर्वप्रीत मोच अमावस्या वाले दिन उनका श्राद्ध करते हैं। तो सबसे पहले हम ये जानेंगे कि श्राद्ध है क्या और हम करते क्यों हैं। अपने पितरों की तृप्ति और उन्नति के लिए श्रद्धा के साथ संकल्प पूर्वक जो कह सकते हैं दान पूजन आदि किया जाता है वो श्राद्ध कहलाता है, वही श्राद्ध है। तो चलिए अब जानते हैं कि श्राद्ध कब किया जाता है। तो भाद्रपद पूर्णिमा से लेकर के अश्विनी मास की अमावस्या तक श्राद्ध चलता है। इस श्राद्ध में जिनकी हमें तिथि पता नहीं होती है उनका श्राद्ध अमावस्या वाले दिन किया जाता है और जिनकी मृत्यु पूर्णिमा वाले दिन हुई होती है उनका श्राद्ध पूर्णिमा के दिन किया जाता है। तो चलिए अब हम जानते हैं कि श्राद्ध कब से शुरू है। तो श्राद्ध जो है वो 17 सितंबर से शुरू हो रहे हैं, उस दिन पूर्णमासी है और ये जो श्राद्ध हैं वो कब तक चलेंगे, तो ये श्राद्ध 2 अक्टूबर को सर्वप्रीत अमावस्या तक चलेंगे। तो इसी के बीच में हमें अपने पितरों का श्राद्ध करना है। तो चलिए अब जानते हैं कि किस तिथि में किसका श्राद्ध करना चाहिए। तो सबसे पहले कि जिस परिजन की मृत्यु जिस तिथि में हुई हो उसका श्राद्ध उसी तिथि में किया जाना चाहिए। इसके बाद जिनकी मृत्यु हमें ना पता हो या जिनकी मृत्यु अकाल मृत्यु हुई हो, जिनको कब सांप ने काटा हो, एक्सीडेंट हुआ हो, दुर्घटना हुई हो या जिनकी मृत्यु कोरोना काल में भी हुई हो और अगर आपको नहीं पता है, जिसे हम अकस्मात मृत्यु भी कहते हैं, उन सभी लोगों का जो श्राद्ध होता है वो चतुर्दशी तिथि को किया जाता है। ऐसे ही जिनका हमें तारीख नहीं पता होती है या हमें उनकी मृत्यु नहीं पता होती है, तो उन लोगों का जो श्राद्ध है वो सर्वप्रथम अमावस्या वाले दिन किया जाता है। जो स्त्रियां सुहागन मरती हैं उनका जो श्राद्ध है वो नवमी के दिन किया जाता है। ऐसी स्त्रियां जिनके हमें तिथि नहीं पता होती है उन सारी का भी श्राद्ध हमें मात्र नवमी वाले दिन करना होता है। तो आपको अगर ये जानकारी पसंद आई हो तो दूसरों को जरूर शेयर करिए, जिससे दूसरों को भी ये सारी जानकारी प्राप्त हो सके। मेरे चैनल को इसी प्रकार की जानकारी के लिए सब्सक्राइब जरूर करिए। राधे राधे।